VaibhavaNathSharma और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। श्राद्ध कर्म कब, क्यों और कैसे करना चाहिए, ये पार्ट वन है। आने वाले एपिसोड में इसका आपको पार्ट टू भी प्राप्त होगा। इसके आगे की जानकारी आपको नेक्स्ट एपिसोड में दी जाएगी। तो आज हम लोग जानने वाले हैं कि श्राद्ध कर्म कब, क्यों और कैसे करना चाहिए। भारतीय शास्त्रों में ऐसी मान्यता है कि पितृगण पितृपक्ष में पृथ्वी पर आते हैं और 16 दिन तक पृथ्वी पर रहने के बाद अपने लोक को लौट जाते हैं। शास्त्रों में बताया गया कि पितृपक्ष के दौरान पितृ अपने परिजनों के आसपास ही रहते हैं, इसलिए इन दिनों कोई भी ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिससे पितृ देवता नाराज हों। पितरों को प्रसन्न करने के लिए पितृपक्ष में कुछ बातों पर विशेष ध्यान देना चाहिए। तो हम लोग जानेंगे कि पितृदोष के लक्षण क्या हैं, इनके कारण क्या होते हैं और इनसे क्या-क्या परेशानियां व्यक्ति के जीवन में आ सकती हैं और उसका फिर उपाय कैसे करें। जिनकी कुंडली में पितृदोष होता है, कड़ी मेहनत करने पर भी उनको बुरे परिणाम मिलते हैं, उनको अच्छे रिजल्ट नहीं मिलते। घर परिवार का कोई भी काम पूरा होने वाला उसमें रुकावट, उसमें विघ्न बाधा आ ही जाती है। अच्छी कमाई और धन होने पर भी बचत नहीं होती, धन गैर ज़रूरी कामों में खर्च होता है। पिता और पुत्र के बीच गहरा मनमुटाव और तनाव की स्थिति बनी रहती है। धन, सुख सुविधा परिवार से समृद्ध होने पर भी शुभ और मंगल कार्य नहीं हो पाते। पुत्र या पुत्री शिक्षित और आत्मनिर्भर होने पर भी उनके रोजगार या विवाह में देरी होती है या अनेक प्रकार की बाधाएं आती हैं। चिंता और रोगों से परेशान व्यक्ति हमेशा जो है बेचैन रहता है। ऐसे में व्यक्ति का मन जो है बहुत ज़्यादा बेचैन रहता है, बहुत उद्विग्न रहता है। पितृपक्ष के दौरान ब्राह्मण, जमाता, भांजा, मामा, गुरु, नाती को भोजन जरूर कराना चाहिए। इससे पितृदेवता अत्यंत प्रसन्न होते हैं। ब्राह्मणों को भोजन करवाते समय भोजन का पात्र दोनों हाथों से पकड़ करके लाना चाहिए, अन्यथा भोजन का अंश राक्षस ग्रहण कर लेते हैं, जिससे ब्राह्मणों द्वारा अन्न ग्रहण करने के बावजूद पितृगण भोजन का अंश ग्रहण नहीं करते। पितृपक्ष में द्वार पर आने वाले किसी भी जीव जंतु को मारना नहीं चाहिए, बल्कि उनके योग्य भोजन का प्रबंध करना चाहिए। हर दिन भोजन बनने के बाद एक हिस्सा निकाल करके गाय, कुत्ता, कौवा, पक्षी वगैरह के लिए आपको खुले स्थान पर रखना चाहिए। मान्यता है कि इन्हें दिया गया भोजन सीधे पितरों को प्राप्त होता है। शाम के समय घर के मुख्य द्वार पर एक दीपक जला करके पितृगण का आपको ध्यान करके उन्हें नमन करना चाहिए। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार जिस तिथि में जिसके पूर्वज गमन करते हैं, जिनका निधन जिस तिथि में हुआ हो, उसी तिथि को उनका श्राद्ध करना चाहिए। इस पक्ष में जो लोग अपने पितरों को जल देते हैं तथा उनकी मृत्यु तिथि पर श्राद्ध करते हैं, उनके समस्त मनोरथ पूर्ण होते हैं। जिन लोगों को अपने परिजनों की मृत्यु की तिथि ज्ञात नहीं होती, उनके लिए पितृपक्ष में कुछ विशेष तिथियां निर्धारित की गई हैं, जिस दिन वे अपने पितरों के निमित्त श्राद्ध कर्म संपादित कर सकते हैं। तो सबसे पहले आश्विन कृष्ण प्रतिपदा, इस तिथि को नाना नानी के श्राद्ध सही तरीके से किया जाना चाहिए। ये तिथि उनके लिए बहुत उत्तम बताई गई है। इस तिथि को श्राद्ध करने से आपके नाना नानी की आत्मा को शांति मिलती है। यदि नाना नानी के परिवार में कोई श्राद्ध करने वाला ना हो और उनकी मृत्यु की तिथि आपको याद ना हो, तो आप इस दिन को श्राद्ध करके उसका लाभ ले सकते हैं।
फिर इसके बाद पंचमी की तिथि, जिनकी मृत्यु अविवाहित तिथि में हुई हो उनका श्राद्ध इस तिथि में किया जाना चाहिए। नवमी की तिथि, सौभाग्यवती यानी पति के रहते ही जिन महिलाओं की मृत्यु हुई हो उन स्त्रियों का श्राद्ध नवमी की तिथि में किया जाता है। ये तिथि माता के श्राद्ध के लिए भी बहुत उत्तम मानी गई है, इसलिए इसे मातृ नवमी या मातामह श्राद्ध कहा जाता है। मान्यता है कि इस तिथि पर श्राद्ध करने से कुल की सभी दिवंगत महिलाओं को श्राद्ध जो है, श्राद्ध का कर्म प्राप्त होता है। एकादशी और द्वादशी, एकादशी में वैष्णव सन्यासी का श्राद्ध करते हैं, अर्थात इस तिथि को उन लोगों का श्राद्ध किया जाने का विधान है जिन्होंने संन्यास ले लिया हो अपने सांसारिक जीवन से। चतुर्दशी, इस तिथि में शस्त्र, आत्महत्या, विष और दुर्घटना आदि यानी जिनकी अकाल मृत्यु हुई हो उनका श्राद्ध करने का नियम बताया गया है, जबकि बच्चों का श्राद्ध कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को करने को शास्त्रों में कहा गया है। सर्व पितृ मोक्ष की अमावस्या की जो तिथि होती है उसमें आप किसका श्राद्ध कर सकते हैं। किसी कारण से पितृपक्ष की अन्य तिथियों पर पितरों का श्राद्ध करने से आप चूक गए हो, कोई भूल हो गई हो या पितरों की कोई तिथि आपको याद ना रही हो, तो ऐसे में इस तिथि पर सभी पितरों का श्राद्ध किया जा सकता है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन श्राद्ध करने से कुल के सभी पितरों का श्राद्ध हो जाता है। यही नहीं, जिनके मरने पर संस्कार ना हुआ हो उनका भी अमावस्या की तिथि को ही श्राद्ध किया जाना चाहिए। बाकी तो जिनकी जो तिथियां हो श्राद्ध पक्ष में उसी तिथि पर श्राद्ध करना उचित हमारे शास्त्रों में बताया गया है। पिंडदान करने के लिए सफेद या पीले वस्त्र ही धारण करने चाहिए। जो इस प्रकार श्राद्धादि कर्म संपन्न करते हैं वे समस्त मनोरथों को प्राप्त करते हैं और अनंत काल तक स्वर्ग का उपभोग करते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से संबंधित जानकारियां, ज्ञान की बातें जो आपको मेरे YouTube channel से प्राप्त होती हैं ये निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण।